Welcome to, to all dear students in Success Classes Technical Education. Uh, जैसा कि Engineering Chemistry के लेक्चर में आपको थर्ड यूनिट स्टार्ट कर दी गई है और रेगुलरली लेक्चर आपको डिलीवर किए जा रहा है। उसी सीरीज़ में मैं मोहम्मद अरशद आज आपके लिए एक नए टॉपिक के साथ में प्रेजेंट हूँ। और आज का जो लेक्चर का टॉपिक रहेगा वो है ड्राई सेल। तो जो थर्ड यूनिट में इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जो पढ़ाई जा रही है आपको इस एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर, उसमें ड्राई सेल <coughs> का जो रोल है सिलेबस के पॉइंट व्यू से वो इम्पॉर्टेंट भी है और इसकी मैकेनिज़्म जो इसकी ड्राई सेल का वर्किंग प्रिंसिपल होता है, वर्किंग रूल है, की एक्टिविटी है, किस तरह से वर्क करता है, कैसे ये करंट देता है। तो एक <coughs> जो क्वेश्चन है इसमें ड्राई सेल का भी बनता है कहीं ना कहीं। <coughs> यहाँ पर समझने की बात यह है कि जैसे लास्ट लेक्चर में आपको बताया था, सेल को क्लासीफाई किया था, सेल को कैटेगराइज किया था on the basis of different parameter. तो उसमें आपको बताया गया था कि सेल कितनी तरह के होते हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के बारे में बताया, फिर और इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के बारे में डिस्कशन किया था, फिर on the basis of charging और डिस्चार्जिंग प्रोसेस के बेस पर क्लासीफाई किया था सेल को। एक वो सेल है जो कि प्राइमरी सेल होते हैं, फिर सेकंड वो है जो कि सेकेंडरी सेल होते हैं। तो यहाँ पर आज का जो लेक्चर है आप जो आज डिलीवर किया जा रहा है वो है ड्राई सेल। ड्राई सेल जो है कहीं ना कहीं आ, ये रेगुलर लाइफ में जो हम ऑर्डिनरी लाइफ है हमारी, जहाँ पर हम इलेक्ट्रोकेमिक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को यूज़ करते हैं और शॉर्ट टाइम करंट हमें लेना होता है, रेगुलरली करंट हमें लेना, स्मूथली करंट हमें लेना होता है। जैसे कि <clears throat> टॉर्च में हम सेल को यूज़ करते हैं और वॉल क्लॉक में सेल का यूज़ किया किया जाता है। टॉयज़ में डिफरेंट टाइप्स के टॉयज़ है जो बच्चे खेलते हैं, टॉय कार है, तो इस तरह की चीज़ों में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में वहाँ पर जो सेल का यूज़ किया जाता है वो ड्राई सेल ऑर्डिनरी हम लेते हैं। ड्राई सेल क्या होते हैं, वन टाइम हम यूज़ करते हैं फिर उसको फेंक देते हैं। कुछ तो इस तरह के भी होते हैं और कुछ रिचार्जेबल भी होते हैं। तो यहाँ पर जो ड्राई सेल आपको समझाया जाएगा वो जिंक कार्बन का एक सेल होगा, जिसकी कंप्लीट मैकेनिज्म क्या है, उसका वर्किंग रूल क्या है, उस सारी चीज़ों पर डिस्कशन आज के लेक्चर में हम करेंगे। तो स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज के जो टारगेट है वो ड्राई सेल है, ठीक है ना। ड्राई सेल को पढ़ाएंगे आपको, आ, इसका कंस्ट्रक्शन बताएंगे आपको कि कंस्ट्रक्शन में बेसिक पॉइंट क्या क्या है, क्या क्या चीज़ों से ड्राई सेल के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कैसे ये फंक्शन यानी कि कैसे ये वर्क करता है, इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या है, किस बेसिक प्रिंसिपल पर ये वर्क करता है, applications क्या-क्या है, कहाँ-कहाँ हम इसका यूज़ करते हैं। तो इन सारी चीज़ों पर आज के लेक्चर में डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। ड्राई सेल क्या होते हैं? तो ड्राई सेल जैसा कि नाम से ही पता चला चल रहा है आपको, ड्राई, ड्राई मीन्स क्या होता है कि विदाउट मॉइस्चर कंडीशन, यानी कि ऐसा सेल जिसके अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट फिल होता है, इलेक्ट्रोलाइट का मतलब होता है the chemical which is filled into the cell. Electrical cell के अंदर जो केमिकल फिल होता है वो ड्राई कंडीशन में हो, यानी कि वेट ना हो, उसमें एक्वस मीडियम ना हो, तो ऐसा मीडियम वाला सेल, राइट, जिसके अंदर इलेक्ट्रोड्स डीप होते हैं, एक ही <clears throat> कंटेनर के अंदर दोनों इलेक्ट्रोड डीप होते हैं, ऐसा सेल जो कि करंट तो रेगुलरली देता है, राइट। मोस्टली जो हम ड्राई सेल यूज करते हैं uh, वो जिंक कार्बन सेल uh, को हम इसको बारे में समझाते हैं। तो यहाँ पर ड्राई सेल क्या है इसको समझना जरूरी है। ड्राई सेल को डिफाइन कैसे करें, ड्राई सेल को इंट्रोड्यूस कैसे करें। तो ड्राई सेल जैसा कि डिस्प्ले में आपको दिखाई दे रहा है, dry cell is a type of electrical electric battery, electrical battery की तरह से ये होता है। Dry cell commonly used for portable electrical devices. Portable electrical devices का मतलब ये होता है कि ऐसे डिवाइसेस जो हम एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जा सके और उसकी हैंडलिंग बहुत ईजी रहती है, राइट। तो ऐसे डिवाइसेस में जो सेल यूज होते हैं या बैटरीज यूज जो होती है, ड्राई बैटरीज भी कह देते हैं, जो कि सेल का ड्राई सेल का कॉम्बिनेशन से बनाई जाती है। एक या दो सेल, दो से एक से ज़्यादा सेल के कॉम्बिनेशन में बैटरी बना ली जाती है। तो ऐसी डिवाइसेस जो कि पोर्टेबल होती है उसमें जो सेल यूज होते हैं उसको ड्राई सेल कहते हैं। Unlike the wet cell, wet batteries और cell which have liquid electrolyte, जिसके अंदर लिक्विड इलेक्ट्रोलाइट भरा होता है, जैसा कि मैंने ही बताया आपको बताया था। Dry cell use electrolyte in the form of paste. Dry cell के अंदर <clears throat> जो केमिकल भरा हुआ होता है, जिसे जो केमिकल फील्ड होता है जिसके अंदर इलेक्ट्रोड डीप्ड होते हैं, वो इलेक्ट्रोलाइट जो होता है वो कैसा है, एक पेस्ट की फॉर्म में होता है, ठीक है ना, सेमी सॉलिड पेस्ट होता है, दस लेस सस्पिटिबल टू लीकेज। और ये जो पेस्ट है ये क्या होता है, इसमें बहुत ही कम चांसेस होता है लीकेज के। अगर वो मोस्ट यानी कि लिक्विड कंडीशन में अगर हम इसको इलेक्ट्रोलाइट ले ले तो वो क्या हो जाता है, लीकेज की प्रॉब्लम आने की ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो यहाँ पर जो पेस्ट यूज़ किया जाता है वो ड्राइड कंडीशन में यूज़ किया जाता है। तो ऐसे सेल जो कि ड्राई होते हैं, राइट, जिनके अंदर इलेक्ट्रोलाइट ड्राई कंडीशन के अंदर होता है, सूखा होता है, मॉइस्चर बहुत कम होती है, एक्वस मीडियम बहुत कम होता है, तो ऐसे सेल को हम कहते हैं ड्राई सेल। तो ड्राई सेल <clears throat> की डेफिनेशन क्लियर हुई। अब इसको अदर वे में कैसे समझ सकते हैं, तो dry cell is a type of electrochemical cell, एक तरह का इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है that was develop in nineteen century, जो कि नाइनटीन सेंचुरी में बनाया गया। A dry cell uses a chemical reaction, इसके अंदर जो केमिकल रिएक्शन होती है बिटवीन द इलेक्ट्रोड, क्योंकि हर सेल के अंदर केमिकल रिएक्शन स्टार्ट होती है दो इलेक्ट्रोड के बीच में, एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है, एक नेगेटिव इलेक्ट्रोड होता है। There are two electrode in any kind of a cell और बैटरी, उसके बीच में जो आ, उनके बीच में जो केमिकल रिएक्शन प्रोसीड होती है एंड द इलेक्ट्रोलाइट जो होता है वो सब ड्राई कंडीशन में होता है। These cells consist of low moistured electrolyte, moisture की अमाउंट बहुत कम होती है, बिल्कुल ना के बराबर होती है, ठीक है ना, और पेस्ट की फॉर्म में होता है, भरा हुआ होता है इसमें electrolyte, providing just enough moisture to allow the current to flow, combining carbon and zinc ion, right. Dry cells are also known as Leclanche cell. तो ड्राई सेल को हम लेक्लांसे सेल की तरह से <clears throat> भी जानते हैं, तो ड्राई सेल को लेक्लांसे सेल भी कह देते हैं। Primary dry cells are neither usable no reusable nor rechargeable, ठीक है ना। प्राइमरी ड्राई सेल जो होते हैं, आ, जैसे कि बैटरीज भी दो तरह की बताई थी मैंने, primary batteries and secondary battery. इसी तरह से सेल भी दो तरह के होते हैं, primary cell and secondary cell. Primary cell जो होती है ओनली वन फंक्शन पर काम करता है, which is deliver the electrical current, right. We can not deliver into the cell electrical current को, को हम सेल के अंदर डिलीवर नहीं कर सकते, उसको रिचार्ज नहीं कर सकते, तो ऐसे सेल को हम कहते हैं प्राइमरी सेल। तो अगर प्राइमरी ड्राई सेल है तो वो क्या होता है, वो रीयूजेबल नहीं होता, उसको हम बार बार एक बार यूज कर लेते हैं, राइट, तो दोबारा यूज जो है वो पूरी तरह से यूज करने के बाद में फिर दोबारा से वो यूजेबल नहीं होता और रिचार्ज भी नहीं कर पाते हैं इसको। तो प्राइमरी ड्राई सेल क्या होते हैं, नॉट नाइदर रीयूजेबल और nor rechargeable, only chemical energy stored in cell, सिर्फ और सिर्फ केमिकल एनर्जी जो स्टोर होती है सेल के अंदर वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये बात थी किसकी, प्राइमरी ड्राई सेल की। वैसे ड्राई सेल जो होते हैं प्राइमरी भी हो सकते हैं और सेकेंडरी भी हो सकते हैं, ठीक है ना, रिचार्जेबल भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ प्राइमरी ड्राई सेल क्या है, ऐसे सेल जो कि रिचार्ज नहीं कर सकते हम, राइट। अब इसके कुछ एग्जाम्पल पर डिस्कशन करते हैं, एग्जाम्पल्स क्या क्या है। तो इसमें one of the best example जो आता है ड्राई सेल का वो है zinc carbon cell. Zinc carbon cell जो कि हम आ, बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाला एक सेल होता है। आ, वो कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं हम स्टूडेंट्स, वो हम यूज़ करते हैं जैसे कि हमने हम रिमोट यूज़ करते हैं टेलीविज़न को रन कराने में, एलईडी को रन कराने में, बहुत सारी चीज़ों के, के रिमोट्स होते हैं। आजकल रिमोट कंट्रोल से रन होने वाली इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बहुत ज़्यादा है, तो वो सारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में जो सेल यूज़ होते हैं वो क्या होते हैं, ड्राई सेल होते हैं। उसमें जो केमिकल भरा हुआ होता है यानी कि इलेक्ट्रोलाइट जो होता है वो ड्राई कंडीशन में होता है। तो जिंक कार्बन सेल भी इसी तरह का एक सेल है। इसी तरह से एल्कलाइन बैटरी भी जो है ड्राई सेल की कंडीशन की तरह से हम यूज़ करते हैं। मरकरी सेल है, जिंक मरक्यूरस ऑक्साइड सेल के कहते हैं इसको, सिल्वर ऑक्साइड सेल। तो ये कुछ बेस्ट एग्जाम्पल है जो कि ड्राई सेल के हम दे सकते हैं, राइट। इसमें से जिंक कार्बन सेल जो है इसके बारे में हम आज डिस्कशन करने जा रहे हैं। आ, उसका कंप्लीट वर्किंग रूल क्या है, उसका बेसिक प्रिंसिपल किस बेसिक प्रिंसिपल पर ये काम करता है और ये कैसे करंट प्रोवाइड करेगा, इसका कंस्ट्रक्शन कैसा है ड्राई सेल का। तो यहाँ पर ड्राई सेल का कंस्ट्रक्शन देखते हैं और <clears throat> जो ड्राई सेल हम आ, लेंगे आ, एक एग्जाम्पल के फॉर्म में, वो है zinc carbon dry cell, right. तो typical dry cell in which two different metallic electrodes are dipped into dried electrolyte और केमिकल पेस्ट। तो ड्राई सेल ऐसा सेल जिस जो कि ड्राइड कंडीशन में होता है, यानी कि उसका इलेक्ट्रोलाइट जो होता है लेस मॉइस्चर्ड होता है, यानी कि मॉइस्चर की अमाउंट बहुत ही लिटिल अमाउंट में होती है, राइट। जो केमिकल होता है, देखिए यहाँ पर एक यहाँ डिस्प्ले में ये जो सेल नज़र आ रहा है ये अलग अलग तरह की फंक्शन के लिए हम यूज़ करते हैं। आ, इस तरह की बैटरी भी आपने देखी होगी स्टूडेंट्स, जो कि टॉयज़ में ज़्यादातर हम यूज़ करते हैं, अलग अलग तरह की इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में यूज़ करते हैं। ये पेंसिल सेल है जो कि हम अपने रिमोट कंट्रोल में यूज़ करते हैं। कुछ इससे बड़े होते हैं जो कि <clears throat> ये भी अलग अलग डिवाइसेस में हम यूज़ करते हैं ज़्यादातर। और फिर उससे कुछ छोटे वाले सेल होते हैं। ये ये सारे जो सेल है जो आपको डिस्प्ले पे दिखाई दे रहा है, इस तरह के दिखाई देने वाले जो सेल है इसे हम ड्राई सेल कहते हैं, जिसके अंदर क्या होता है, ड्राई कंडीशन में जो इसका इलेक्ट्रोलाइट्स जो है ड्राई कंडीशन में इसमें फिल किया जाता है। इसमें भी दो इलेक्ट्रोड, क्योंकि सेल तो बनता ही कैसे, करंट को प्रोवाइड करने के लिए करंट हम इससे लेते हैं, इसलिए करंट डीसी वोल्टेज इससे में हमें मिलता है। अब डीसी वोल्टेज कैसे मिलता है, जब पॉजिटिव और नेगेटिव इलेक्ट्रोड किसी सेल के अंदर होते हैं, यानी कि कैथोड और एनोड इसके अंदर होता है। तो यहाँ पर भी कैथोड और एनोड होगा ड्राई सेल के अंदर। अब ड्राई सेल का एक example, well well known example लेते हैं, इसको यूज कहाँ कहाँ करते हैं तो वो देखें। देखिए वॉल क्लॉक में टॉय कार में, वॉल क्लॉक में इसका यूज़ होता है, रिमोट कंट्रोल रिमोट में इसका यूज़ होता है, और मैनी मोर, और बहुत सारी अदर अलग अलग तरह के डिवाइसेस में यूज़ होता है, रेडियो में भी इसका यूज़ होता है, राइट। <clears throat> ड्राई बैटरीज भी होती है, जैसे कि हम मोबाइल फ़ोन के अंदर हम यूज़ करते हैं, लिथियम आयन बैटरीज जो होती है वो भी ड्राई बैटरीज की कंडीशन में होती है, ठीक है ना। कंस्ट्रक्शन देखते हैं इसका। जिंक कार्बन सेल को हम अपना <clears throat> एक एग्जाम्पल बनाते हैं यहाँ पर इसको ड्राई सेल को समझाने के लिए। तो zinc carbon cell one of the best example, ये जो दिखाई दे रहा है ये सब क्या है, ये सारे सेल क्या है, जिंक कार्बन सेल है। तो इसमें क्या क्या चीजें होती है, तो ऑर्डिनरी सेल जब आप देखते हैं, कोई ड्राई सेल देखते हैं तो उसमें क्या क्या चीजें दिखाई देती है। देखिए कोई भी सेल होगा उसके बेसिक जो पार्ट होते हैं वो तीन होते हैं। एक तो उसकी बॉडी जिसमें, जिससे सेल के जो अदर पार्ट्स होते हैं वो पूरा कंप्लीटली उसके अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। सेल की आउटर कवर बॉडी जो होती है, जो बाहर का अपीयरेंस दिखाई देता है आपको, एक बॉडी होती है, ठीक है ना, सेल बॉडी कहते हैं उसको। दूसरी चीज होती है कि उसके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव इलेक्ट्रोड किसके हैं, कौन से मेटल के हैं। तो सेकंड थिंग हो गई इसमें electrodes, what kind of the electron electrodes are present in the cell. तो सेकंड थिंग हो गई इसमें इलेक्ट्रोड्स, पॉजिटिव और नेगेटिव इलेक्ट्रोड्स होते हैं। और थर्ड जो होता है इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट कौन सा है, उसके अंदर जो केमिकल भरा हुआ है वो कैसा है, वो वेट कंडीशन में है या ड्राई कंडीशन में है, ठीक है ना, वो इलेक्ट्रोकेमिकल है या इलेक्ट्रोलाइटिक है, राइट। तो यहाँ पर ड्राई सेल के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं हम, ड्राई सेल के बारे में बता रहे हैं। तो सेल का कंस्ट्रक्शन कैसा होगा, सेल दिखाई कैसा देगा, वो कैसा दिखाई देता, देता है, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती है। तो यहाँ पर क्लियर है। देखिए इसमें जो पहली चीज़ निकल कर आती है ड्राई सेल के अंदर वो है इलेक्ट्रोड्स। तो इसमें दो इलेक्ट्रोड्स होती हैं, right, two electrodes. Dry cell में जिंक कार्बन सेल की बात कर रहे हैं हम, जिंक कार्बन सेल जो कि एक तरह का ड्राई सेल है, इसमें एक इलेक्ट्रोड होता है ग्रेफाइट का। ग्रेफाइट क्योंकि यहां पर क्लियरली इंडिकेट है जिंक और कार्बन, तो दोनों इलेक्ट्रोड के नाम दिए गए हैं, एक जिंक है तो दूसरा कार्बन है। तो एक इलेक्ट्रोड जो है कार्बन का बना हुआ होता है और कार्बन का एक एलोट्रॉप है वो है ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट का एक इलेक्ट्रोड होगा इसके अंदर, ग्रेफाइट की रॉड होती है जो यहाँ पर डिस्प्ले पे आपको दिखाई दे रही है, जो बीच में चीज दिखाई दे रही ये क्या होती है, ग्रेफाइट की रॉड होती है जो कि एक लंबी होती है और सेल के बीच बिल्कुल बीचों बीच में होती है, यहां पर होती है बिल्कुल बीचों बीच में, राइट। और इस पर रेड सिग्नल होता है यानी कि पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है ये।
अब ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड हो जाता है, यानी कि पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को हम कहते हैं कैथोड। कैथोड कब कहेंगे स्टूडेंट्स? कैथोड जब कहेंगे जब किसी सेल से हम करंट ले रहे हैं, राइट। सेल से जब करंट ले रहे हैं, अगर सेल को रिचार्ज कर रहे हैं हम, तो यही कैथोड एनोड बन जाता है, यानी कि कैथोड जो है नेगेटिव टर्मिनल हो जाता है। लेकिन जब इससे करंट हम ले रहे हैं, right, non spontaneous chemical reaction में, तो जब इससे करंट हम ले रहे हैं तो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को कहेंगे हम कैथोड। अब दूसरा इलेक्ट्रोड क्या है, क्योंकि दूसरा मेटल कौन सा है इसमें, जिंक है, तो दूसरा इलेक्ट्-, मेटल इसमें जिंक है, तो जिंक का कंटेनर होता है, जिंक का कंटेनर होता है जो कि नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरह से काम करता है, और उसे हम क्या नाम देंगे, एनोड का नाम देंगे। एनोड जिस पर नेगेटिव आयंस प्रेजेंट होते हैं, यानी कि electrons are targeted at the point where that point is known as the anode. और जहां पर इलेक्ट्रॉन की शॉर्टेज होती है, जहां इलेक्ट्रॉन भागता है, जिस टर्मिनल पर इलेक्ट्रॉन जाकर पहुंचता है, जहां जो वो टर्मिनल जो कि इलेक्ट्रॉन को खींचता है अपनी तरफ, राइट, उसे कहते हैं कैथोड। तो कैथोड और एनोड तो क्लियर है आपको। कैथोड जो होगा वो पॉजिटिव टर्मिनल होगा और जो एनोड है वो नेगेटिव टर्मिनल होगा स्टूडेंट्स सेल के अंदर। ये चीजें हमने लास्ट लेक्चर में भी डिस्कशन की है, तो <clears throat> इसे आपको समझना होगा। कैथोड और एनोड को बिल्कुल क्लियरली अंडरस्टैंड होना जरूरी है, अंडरस्टूड होना जरूरी है। अब सेकंड इसमें जो पार्ट है वो होता है इलेक्ट्रोलाइट, और इसी बेस पर सेल को कैटेगराइज भी किया जाता है स्टूडेंट्स। वो ड्राई है या फिर वो क्या है, आ, वो वेट सेल है। तो ड्राई सेल होगा यानी कि इलेक्ट्रोलाइट जो होगा वो लो मॉइस्चर्ड होगा, यानी कि इसमें मॉइस्चर की अमाउंट बहुत ही कम होगी, क्योंकि पेस्ट बना हुआ होता है और वो पेस्ट किन किन केमिकल का बना होता है, तो वो है M N O two manganese dioxide और ammonium chloride. M N O two, M N O two that is manganese dioxide, M N O two, और इस और साथ साथ में अमोनियम क्लोराइड के अंदर फिल्ड होता है। तो ये दोनों मिलाकर एक सेमी सॉलिड पेस्ट बना लेते हैं और इस सेमी सॉलिड पेस्ट को लो मॉइस्चर्ड कंडीशन में रखा जाता है, इसलिए इस सेल को कहते हैं ड्राई सेल। तो ड्राई सेल में दूसरा पार्ट हो गया इसके इलेक्ट्रोड्स, पहला पार्ट हो गया इसका क्या चीज, पहला पार्ट हो गया इसमें इलेक्ट्रोड्स जो कि दो होते हैं, there are two electrodes, positive negative terminal, और सेकंड हो गया इसमें इलेक्ट्रोलाइट। तीसरा जो पार्ट होता है इसमें ड्राई सेल में वो है सेल की बॉडी। सेल की बॉडी कैसी है, वो मेटल की बनी हुई है या वो नॉन मेटेलिक है, राइट। तो यहाँ पर जिंक कार्बन सेल जो है एक मेटल की बॉडी से बना होता है और वो है जिंक मेटल की बॉडी। तो जिंक की मेटेलिक बॉडी का पूरा जो बॉडी बनाई जाती है वो जिंक की बना दी जाती है सेल की, ठीक है। और इसे कहते हैं आ, सेल की बॉडी, और यही इसका एनोड का काम भी करता है। तो इसका कंस्ट्रक्शन देखते हैं स्टूडेंट्स। कंस्ट्रक्शन में आ, ये जो ये फोटो दिखाई दे रहा है ये ड्राई सेल का है, राइट, जिंक कार्बन सेल का है। लेकिन इसको आप कैसे ड्रॉ करेंगे, तो वो कंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे एक ड्राई सेल का, तो वो बहुत ध्यान से आप देखें। यहाँ पर सेल को कंस्ट्रक्शन करना है, सेल को ड्रॉ करना है, और वो जिंक कार्बन सेल को हम ड्रॉ करके बताते हैं स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर सेल को ड्रॉ करने के लिए एक कंटेनर आप बनाएं, एक कंटेनर होगा और ये मेटल की बॉडी इसके अंदर प्रेजेंट होगी, और वो मेटल की बॉडी जो होगी स्टूडेंट्स वो होगी जिंक की। तो यहां पर एक मेटल की बॉडी होगी जो कि एक सेल को बनाएगी। तो मेटल की एक कंटेनर होगा और वो मेटल का कंटेनर जो है वो कौन से मेटल का है, वो जिंक का है। तो ये जिंक, जिंक मेटल का कंटेनर होता है, जिंक जो कि सॉलिड होगा, राइट। बिल्कुल बीचों बीच में इसके एक इलेक्ट्रोड होता है जो कि कार्बन का बना होता है। बिल्कुल बीचों बीच में कार्बन का बना हुआ एक इलेक्ट्रोड होता है इस तरह से, जो कि ग्रेफाइट का होता है। ग्रेफाइट की एक रॉड होती है, राइट। तो ग्रेफाइट की रॉड इसके अंदर होगी और इसके अंदर भरा हुआ होता है इलेक्ट्रोलाइट। अब इलेक्ट्रोलाइट जो होता है वो ड्राई कंडीशन में होगा, लेस मॉइस्चर्ड होगा, उसमें नमी जो होगी यानी कि पानी का कंटेंट जो होगा वो बहुत ही कम या बहुत ही लिटिल अमाउंट में होता है। एक सेमी सॉलिड पेस्ट होता है और एक खास केमिकल का ये सॉलिड पेस्ट होता है। और वो कौन सा केमिकल है स्टूडेंट्स, वो तो वो केमिकल है मैंगनीज डाइऑक्साइड MnO2 और साथ साथ में अमोनियम क्लोराइड। तो अमोनियम क्लोराइड और मैंगनीज डाइऑक्साइड का एक सेमी सॉलिड पेस्ट इसमें भर दिया जाता है स्टूडेंट्स, और उसके बिल्कुल बीचों बीच में एक रॉड होती है, ठीक है। यहां पर ये क्लियर है कि जो कार्बन की जो रॉड है ये पॉजिटिव टर्मिनल होगी और ये जो जिंक का कंटेनर है it is known as the negative terminal. तो फिर से आपको ये क्लियर है इसमें एनोड कौन सा है और कैथोड कौन सा है। तो ये पॉजिटिव टर्मिनल जो कि ग्रेफाइट का, का होगा, ग्रेफाइट जो कि कार्बन से बना है, ठीक है ना। ग्रेफाइट क्योंकि एक एलोट्रॉप होता है कार्बन का, राइट, कार्बन का इलेक्ट्रोड है ग्रेफाइट। तो कार्बन क्योंकि इसमें ये एक, अ, इलेक्ट्रोड डीप्ड है, राइट, नॉन मेटल है, राइट, अ, मेटलॉइड भी, क्या इसको कार्बन को मेटलॉइड भी कह देते हैं, या, लेकिन यहाँ पर मेटेलिक कैरेक्टर शो करेगा कार्बन। दूसरा जिंक का कंटेनर होता है, तो ये कंटेनर होगा, यानी कि पूरा सेल जो है एक जिंक के कंटेनर में फिट होता है। इसके अंदर जो पेस्ट भरा हुआ होता है वो है मैग्नीज डाइऑक्साइड। तो less moistured, less moistured M N O two manganese dioxide के साथ में अमोनियम क्लोराइड, ये इसके अंदर फिल्ड कर दिया जाता है और इसे कहते हैं हम सेल केमिकल यानी कि इलेक्ट्रोलाइट। तो ये इलेक्ट्रोलाइट है। अब इस ये जो सेल आपके यहां पर डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा है, राइट, ये हो जाएगा एनोड, ये काम करेगा, अ, कैथोड का। कैथोड क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल है स्टूडेंट्स, पॉजिटिव टर्मिनल कैथोड हो जाएगा, और ये जो नेगेटिव टर्मिनल है जो कि जिंक मेटल का है बना हुआ, इसको कहेंगे एनोड। एनोड पर ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगी और कैथोड पर रिडक्शन रिएक्शन होगी। तो यहाँ पर ये जो डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है that is known as the zinc carbon cell, और जिंक कार्बन सेल एक ड्राई सेल होता है। तो यहां पर सेल के अलग-अलग पार्ट आपको क्लियरली इंडिकेट है और इसका एक फोटो जो कि सेल कैसा, जो पिक्चर का फोटो में कैसा दिखाई देगा सेल, तो इस तरह का सेल ये दिखाई देता है। अब <clears throat> ये zinc carbon cell type of electrical cell जो कि ड्राई सेल है, इसका मैकेनिज्म कैसे है, कैसे ये वर्क करेगा, वर्किंग रूल क्या है इसका, इसमें क्या क्या चीज़ें होती है, ये मैंने आपको क्लियरली बता दिया। इसमें आपको ध्यान रखना होगा जो पॉजिटिव टर्मिनल है, पॉजिटिव टर्मिनल है that is called carbon, carbon electrode, और जो नेगेटिव टर्मिनल है ये नेगेटिव टर्मिनल होगा जिंक सॉलिड मेटल जो कि सेल की बॉडी है। अब पॉजिटिव टर्मिनल जो कि कैथोड है, और कैथोड पर क्या होता है, रिडक्शन होता है, और एनोड पर, अब यहां पर एक चीज और देखें आप तो कैथोड क्या है, तो कैथोड क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल है, राइट, पॉजिटिव टर्मिनल है, और यहां पर रिडक्शन प्रोसेस होगा, सेल जो है रिडॉक्स रिएक्शन को प्रोसेस करेगा। तो कैथोड और एनोड जो है, एनोड जो कि नेगेटिव टर्मिनल है, यहां पर ऑक्सीडेशन परफॉर्म होगा, तो यहां ऑक्सीडेशन होगा। अब इन दोनों को अगर हम मिला दें तो ओवरऑल रिएक्शन को कहते हैं रिडॉक्स रिएक्शन। तो पूरा सेल जो है रिडॉक्स रिएक्शन के बेसिक प्रिंसिपल पर काम करता है, राइट। तो ये <clears throat> जिंक कार्बन सेल का कंस्ट्रक्शन हो गया, यहां आपको दिखाई दिया जिंक कार्बन सेल कंस्ट्रक्शन में क्लियर है सारी चीजें। प्राइमरी सेल भी कह देते हैं इसको, प्राइमरी सेल की तरह से इसको बिहेव भी करते हैं। वर्किंग क्या है, सेल की वर्किंग कैसे होती है, सेल करंट कैसे फ्लो करता है, ड्राई सेल कैसे करंट हमें देगा। अगर हम इसके पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से वायर को कनेक्ट कर देते हैं तो इससे हमें करंट डीसी वोल्टेज मिलना शुरू हो जाता है। ये डीसी वोल्टेज जो है डायरेक्ट करंट <clears throat> जो होता है ये ज्यादातर जो होता है एक सेल का 1.5 वोल्ट का करंट ये सेल देता है। तो यहां पर ड्राई सेल की बात हो रही है, zinc carbon cell is provide 1.5 electron volt का जो वोल्टेज है ये देगा when it connect to the external circuit, जब एक्सटर्नल सर्किट से इसको कनेक्ट किया जाता है। तो एक्सटर्नल सर्किट से जब हम इसको कनेक्ट करते हैं स्टूडेंट्स, तो ये जो करंट हमें सप्लाई करेगा ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव टर्मिनल है। तो यहाँ से जब इसको वायर से हम कनेक्ट करते हैं तो नेगेटिव और पॉजिटिव टर्मिनल से जब इसको कनेक्ट करते हैं स्टूडेंट्स, तो ये 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का करंट हमें देता है। एनोड जिंक मेटल है, परफॉर्म ऑक्सीडेशन। एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीडेशन होगा। कैथोड जो कि ग्रेफाइट रोड है, कार्बन से बना हुआ इलेक्ट्रोड है, रिडक्शन प्रोसेस परफॉर्म होगा। ओवरऑल रिएक्शन को हम कह देते हैं redox reaction, right. Principle and chemical reaction. Principle क्या है, किस बेसिक प्रिंसिपल पर यह काम करता है, तो रिडॉक्स रिएक्शन ये परफॉर्म करेगा और यही इसका बेसिक प्रिंसिपल होता है, राइट। जिंक और कार्बन को अगर हम कंपेयर करें तो जिंक और कार्बन को दोनों को अगर हम देखें इलेक्ट्रोड पोटेंशियल सीरीज में, तो carbon place the lower end, यानी कि लोअर पोजीशन पर होता है, जिंक क्या होता है, अपर पोजीशन पर होता है। तो जिंक जो है वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने वाला होता है, कार्बन क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्ट करने वाला होता है। तो यहां पर जिंक कार्बन सेल जो है perform oxidation and reduction reaction at different electrode in a cell. Different electrode cell के पर, अ, रिडक्शन और ऑक्सीडेशन परफॉर्म करता है। It works redox chemical reaction so that current can be easily flow, uh, in the circuit. Circuit से जब हम सेल को जोड़ते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो करंट आसानी से फ्लो हो जाता है। तो ये इसका क्या हो गया, वर्किंग प्रिंसिपल हो गया, बेसिक प्रिंसिपल भी कह सकते हैं इसको। अब <clears throat> करंट कैसे फ्लो करेगा, तो यहां पर working of dry cell, working क्या है ड्राई सेल की, तो फिर, अ, वर्किंग में ये क्लियर करना पड़ेगा आपको और ये आपको <clears throat> ध्यान देना पड़ेगा कि इसमें एनोड और कैथोड क्या है। एनोड जो है, एनोड यहां पर जिंक मेटल है और कैथोड क्या है इसमें, एनोड जिंक मेटल, और इसमें ऑक्सीडेशन परफॉर्म होगा, जैसा कि मैंने अभी अभी बताया था आपको, राइट। तो केमिकल रिएक्शन और कैथोड पर फिर एक बार आपको बता दें, कैथोड पर जो होता है कार्बन होता है और कार्बन पर रिडक्शन प्रोसेस होगा। अब कैसे कैसे होता है वो आपको देखना है स्टूडेंट, किस तरह से ये होता है। अब यहां पर केमिकल रिएक्शन देखते हैं। केमिकल रिएक्शन कैसे कैसे केमिकल रिएक्शन होगी, तो केमिकल रिएक्शन कैथोड पर और एनोड पर कैसे कैसे होगी वो आपको यहाँ बता, बता देते हैं। कैथोड और एनोड पर केमिकल रिएक्शन का जो प्रोसेस होगा वो कैसे कैसे आपको, अ, यहाँ दिखाना होगा, ठीक है ना। केमिकल रिएक्शन, चलिए पहले इस पर एनोड पर केमिकल रिएक्शन का देखते हैं। तो एट एनोड, एनोड पर क्या होगा, एनोड पर <clears throat> यहां पर एनोड पर जो कि सेल से पता चलता है कि जिंक मेटल है, ठीक है ना। तो जिंक जो है एक्टिव होता है, जिंक सॉलिड है, ये टू इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, रिलीज करेगा और carrying a positive Z N two positive ions. तो एनोडिक रिएक्शन में दो तरह की रिएक्शन यहां होगी। एनोडिक रिएक्शन में जिंक जो होगा क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेगा। जब हम आ, सेल को कनेक्ट करते हैं, जो सेल है इसको हम एक्सटर्नल सर्किट से जैसे ही कनेक्ट करेंगे सेल को, तो ये जो नेगे-, आ, कार्बन का इलेक्ट्रोड और जिंक का इलेक्ट्रोड है, तो ये जो जिंक का इलेक्ट्रोड है स्टूडेंट्स, ये वाला जिंक का, क्योंकि ये कंटेनर जो होता है जो कि जिंक का बना हुआ होता है, जब हम इससे करंट को यानी कि सर्किट को इससे कनेक्ट करते हैं किसी बल्ब वगैरह को ग्लो कराने के लिए, तो ये जिंक जो है जो कि एनोड का काम करेगा और ये हाँ यहां पर क्या होगा, टू इलेक्ट्रॉन्स को ये रिलीज करना शुरू कर देगा, ठीक है ना। जब इलेक्ट्रॉन का रिलीजन होता है तो इट इज क्लियर, इसको कहते हैं हम ऑक्सीडेशन। तो ये जो रिएक्शन होगी इसे नाम देंगे हम ऑक्सीडेशन, राइट। अब सेकंड जो है कैथोडिक रिएक्शन में एट कैथोड, कैथोड पर क्या रिएक्शन होगी, तो कैथोड क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल है, कार्बन का है, राइट, ये वाला जो कार्बन का है इसे पॉजिटिव टर्मिनल कहेंगे और इसे हम कैथोड भी का भी नाम देंगे। तो कार्बन एक्टिव होता है और यहां पर <clears throat> ये जो कार्बन डीप्ड है अमोनियम क्लोराइड में, ये जो यहां पर अमोनियम क्लोराइड और मैंगनीज डाइऑक्साइड का जो सेमी सॉलिड पेस्ट भरा हुआ होता है, इसमें से कैथोडिक रिएक्शन में क्या होता है, अमोनियम क्लोराइड जो कि एक इलेक्ट्रोलाइट है, अमोनियम क्लोराइड अपने आयंस में डिवाइड होता है।
NH4Cl, ठीक है, अमोनियम आयंस में और क्लोराइड आयंस में। तो यहां पर अमोनियम और क्लोराइड आयन में ये क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, राइट। इसे हम सेकंड रिएक्शन कह सकते हैं। देन द थर्ड रिएक्शन क्या होगी, जैसे ही ये अमोनियम और क्लोराइड में टूटेगा, यानी कि सेल के अंदर अमोनियम आयंस प्रेजेंट होंगे और क्लोराइड आयंस प्रेजेंट होंगे, तो यहां से जैसे ही इलेक्ट्रॉन का रिलीजन होगा, ये खींचकर कहां जाएंगे, इस कार्बन के इलेक्ट्रोड पर पहुंचते हैं। जैसे ही कार्बन के इलेक्ट्रोड्स पर ये इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग होती है, कार्बन इसको खींचेगा, वो कैसे खींचेगा, अमोनियम इसमें से क्या होगा, इसमें जो क्लोराइड आयंस हैं ये एक्टिव होते हैं और ये कार्बन की तरफ मूव करते हैं और इस पूरी रोड को नेगेटिव टर्मिनल बना देते हैं कार्बन की। और जिंक जो है फौरन ही क्या होगा, जिंक टू पॉजिटिव आयंस क्लोराइड से रिएक्शन कर बैठेगा और यहां पर जिंक क्लोराइड बनना शुरू हो जाएगा, जिंक क्लोराइड बनना शुरू हो जाएगा। थर्ड केमिकल रिएक्शन है। अब <coughs> क्योंकि क्लोराइड क्या है, जिंक को कैरी कर लेता है, राइट, और जिंक क्लोराइड बना देता है। अब जो अमोनियम आयंस हैं NH4 one पॉजिटिव आयंस, ये क्योंकि अमोनियम आयंस यहां लेफ्ट बचते हैं, क्लोराइड आयन इलेक्ट्रॉन्स को कैरी करके क्या हो जाता है, यहां पर शिफ्टिंग हो जाती है इसकी। यहां पर मैग्नीज डाइऑक्साइड भी अमोनियम क्लोराइड के साथ साथ में क्या होता है, फिल होता है, क्योंकि सेमी सॉलिड पेस्ट बना, बना हुआ होता है इस सेल के अंदर। तो अमोनियम आयंस जो है ये फौरन ही क्या होता है, मैग्नीज डाइऑक्साइड MnO2 से रिएक्शन करेगा और दो इलेक्ट्रॉन्स जो कि यहां से शिफ्ट होकर इधर पहुंचे, ये दो इलेक्ट्रॉन्स को अमोनियम कैरी करना शुरू कर देगा और मैं MnO2 से Mn2O3, Mn2O3 बनना शुरू हो जाएगा। साथ साथ में अमोनिया गैस का रिलीजन होगा, अमोनिया गैस बनेगी और उसका वो बाहर आना शुरू हो जाती है और फोर एच टू ओ यहां पर रिलीज होते हैं। तो एक तो इसमें देखिए ये चार केमिकल रिएक्शन यहां आपको डिस्प्ले पर दिखाई दे रही है। पह-, एक बार और ध्यान से आप देखेंगे, एनोड क्योंकि जिंक का बना हुआ है, ठीक है ना, जिंक का कंटेनर है, वो इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेगा, परफॉर्म ऑक्सीडेशन, राइट। उसी टाइम पर कैथोडिक रिएक्शन में अमोनियम क्लोराइड जो है, जो कि एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह से इसके अंदर फिल्ड होता है, अमोनियम और क्लोराइड आयन में डिवाइड होगा। क्लोराइड आयन जो है जिंक से केमिकल रिएक्शन करना शुरू कर देगा। यहां पर जिंक पॉजिटिव आयंस जो होते हैं ये क्लोराइड के साथ में रिएक्शन करना शुरू हो जाएंगे और ये कंटेनर जो है पूरा क्लोराइड से फिल्ड होना शुरू हो जाता है, यानी कि इस पर क्लोराइड जमना शुरू हो जाता है। <coughs> अमोनियम आयंस जो कि, अ, इस सेल के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ये टारगेट करते हैं किस पर, इस, अ, ये जो, अ, कार्बन की, अ, रॉड है इसको टारगेट करेंगे और वहां पर MnO2 जो कि इलेक्ट्रोलाइट के साथ में प्रेजेंट होता है, दो इलेक्ट्रॉन्स को कैरी करता है अमोनियम आयन। और मीडियम कौन क्या होता है, ये, अ, ग्रेफाइट रॉड, ग्रेफाइट रॉड पर अमोनियम आयन की शिफ्टिंग होना शुरू हो जाती है। अमोनियम आयन जैसे शिफ्ट होते हैं इसको पॉजिटिव टर्मिनल बना देंगे, ठीक है ना, कार्बन को, और इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग यहां होना शुरू हो जाएगी और अमोनियम से ये रिएक्शन करके <coughs> अमोनिया गैस का रिलीजन शुरू हो जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स इसमें एक्सेप्ट होते हैं, इसलिए इसको कहते हैं रिएक्शन को रिडक्शन। इसलिए इस पूरी प्रोसेस में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर शुरू होता है, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते जाते हैं और कार्बन का इलेक्ट्रोड इसको खींचता जाता है, ठीक है। और ये प्रोसेस रेगुलरली चलता है, कब तक चलता है, जब तक कि ये <clears throat> जो कंप्लीट, अ, जो, अ, जिंक का जो कंटेनर होता है इस पर क्लोराइड जब पूरी तरह से इस पर जम नहीं जाता, जब सारा क्लोराइड इस पर जाकर चिपक जाता है, जम जाता है, तो केमिकल रिएक्शन स्टॉप हो जाती है और फिर करंट मिलना हमें बंद हो जाता है। तो यहां पर एक रिडक्शन ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो गई, एक रिडक्शन हो गई, और कंप्लीट केमिकल रिएक्शन को नाम हम देंगे रिडॉक्स केमिकल रिएक्शन। अब ये सारी नेट केमिकल रिएक्शन अगर हम निकालें तो नेट केमिकल रिएक्शन कैसा आएगी स्टूडेंट्स? नेट केमिकल रिएक्शन यहां पर अगर हम सबको प्लस कर दें, अगर हम नेट केमिकल रिएक्शन देखें तो ओवरऑल नेट रिएक्शन इन सबको प्लस करने पर निकलकर आती है। तो नेट केमिकल रिएक्शन अगर हम यहां निकालें तो आप ध्यान से देखेंगे, अ, इस पूरी केमिकल रिएक्शन को जो, अ, बोर्ड पर दिखाई दे रही है, अ, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट को अगर हम ध्यान से देखते हैं तो यहां पर रिएक्टेंट्स में और प्रोडक्ट में जो एक से आयन से वो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। देखिए दो इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएंगे, राइट। और इसी तरह से जिंक टू पॉजिटिव आयन यहां पर भी है, यहां पर भी, ये भी एक दूसरे से कैंसिल हो गए, ठीक है ना। क्लोराइड आयंस जो है यहां पर भी है, यहां पर भी है, वो भी एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। इसी तरह से जो नेट केमिकल रिएक्शन इसमें निकलकर आती है वो कौन सी होगी, जिंक बचता है जो कि सॉलिड है, राइट। इसके और टू अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड के यहां पर <clears throat> जो, अ, हम मॉलिक्यूल्स लेते हैं, अ, टू अमोनियम क्लोराइड्स। यहाँ से अगर आप देखें अमोनियम क्लोराइड्स को, अ, एक अमोनियम आयंस यहाँ पर है, राइट, और एक अमोनियम आयन, दो अमोनियम आयंस यहाँ पर भी बन रहे हैं, तो एक अमोनियम आयंस यहाँ पर भी बचता है। तो ओवरऑल अगर हम इसको बैलेंस करेंगे तो ये केमिकल रिएक्शन जो होगी वो <clears throat> अगर हम इस वाली केमिकल रिएक्शन को बैलेंस करें तो यहाँ पर Mn के, अ, दो, अ, एटम्स है, तो इसको 2 से मल्टीप्लाई करना जरूरी है, राइट। तो zinc plus two N H four C L, तो नेट केमिकल रिएक्शन ये निकल कर आती है plus two M N O two is equal to M N two O three plus Z N C L two plus two N H three, right, plus four molecules of water ये निकलेगा। तो ये यहां से हमें क्या होती है, एनर्जी सप्लाई हो जाती है। तो ये कंप्लीट केमिकल रिएक्शन यहां नेट केमिकल रिएक्शन की फॉर्म पर हमें आसानी से मिल जाती है। और इसमें दो केमिकल रिएक्शन मेन है, एक एनोडिक की और एक कैथोडिक की। कौन सी केमिकल रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, ये वाली और ये वाली। इन दोनों केमिकल रिएक्शन को आपको ध्यान से देखना है और समझ लेना है। तो ये पूरा प्रोसेस हुआ किसका, जिंक कार्बन सेल का। स्टूडेंट्स, applications क्या है इस जिंक कार्बन सेल की, तो applications जो है, अ, जिंक कार्बन सेल जो है कहां कहां यूज होता है, तो जिंक कार्बन सेल यूज होता है, zinc carbon cell is mainly used for, जैसा कि पहली स्लाइड्स में आपको बताया था कि जिंक कार्बन सेल जो है ये मेनली कहाँ कहाँ यूज होता है, तो वो यहाँ से क्लियर है आपको कि ये जो ड्राई सेल है या जिंक कार्बन सेल है मोस्टली यूज होता है पोर्टेबल इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में, ठीक है। तो पोर्टेबल इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में जिसको हम आसानी से कैरी कर सकते हैं, तो use for zinc carbon cell used in portable electrical डिवाइसेस, ठीक है। Dry cell is used in toy car, toy car में यूज होता है, मोबाइल फोन्स में भी ड्राई सेल का यूज होता है, ठीक है, टॉर्च में यूज होता है ड्राई सेल, टॉर्च में इसका यूज किया जाता है। और, अ, ड्राई सेल का और भी हम यूज देखते हैं, रिमोट में इसका यूज करते हुए देखते हैं, तो रिमोट में इसका यूज होता है ड्राई सेल का, एंड वॉल क्लॉक में यूज होता है इसका, and many devices from which, बहुत सारे डिवाइसेस जहां पर हमें from which we can get current, जहां से हमें हम करंट ले सकते हैं, we can get current regularly, जहां से हम करंट रेगुलरली बेस पर लेते हैं। तो यहां पर ड्राई सेल का यूज जो है एप्लीकेशन कई सारी हो जाती है, और इसकी applications भी इंपॉर्टेंट है, इसकी मैकेनिज्म भी इंपॉर्टेंट है, सेल का वर्किंग रूल भी इंपॉर्टेंट है, क्या किस बेसिक प्रिंसिपल पर ये काम करता है। तो यहाँ पर इसका कंस्ट्रक्शन भी आपको बता दिया कि सेल का कंस्ट्रक्शन में क्या क्या चीज़ दिखाई देती है, एनोड क्या है, कैथोड क्या है, इस पर डिस्कशन करा, और होता क्या है ड्राई सेल, ड्राई सेल में जिंक कार्बन सेल का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है वो आपको कंप्लीटली डिस्क्राइब कर दिया। तो ये जो है बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आता है, ठीक है ना। प्राइमरी सेल क्या होते हैं, प्राइमरी सेल का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, प-, व-, आ, इसके रूल्स किस बेसिक प्रिंसिपल पर ये काम करते हैं, इसका कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, तो उसको भी आप देख सकते हैं। ड्राई सेल जो होते हैं, ड्राई सेल, अ, प्राइमरी भी होते हैं और सेकेंडरी भी में भी, सेकेंडरी में, अ, सेकेंडरी जो कि रिचार्जेबल होते हैं वो भी होते हैं। लेकिन मेन चीज़ क्या है, ड्राई सेल को आप इस तरह समझ सकते हैं कि इसमें जो केमिकल भरा होता है जिसे हम इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं, वो कैसा होता है, वो लेस मॉइस्चर्ड होता है, यानी कि उसमें मॉइस्चर की अमाउंट क्या होती है, बहुत ही कम अमाउंट में मॉइस्चर इसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो आज का ये लेक्चर जो है था आपका ड्राई सेल के बेस पर। ड्राई सेल को अच्छी तरह से आपको समझ, आई, आई होप आपको अच्छी तरह से इसको सम-, अ, ड्राई सेल समझ में आ गया होगा। इसके ऊपर अगर कोई चीज़ अगर आपको कंफ्यूजन कर रही है तो आप कमेंट्स के ज़रिए हमें बता सकते हैं। और लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अ, अ, जो, आ, आ, ये जो चैनल है, अ, smart success classes of technical education, इससे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर करें और एक पॉजिटिव होप के साथ में हम जो आपको लेक्चर डिलीवर कर रहे हैं इसे <clears throat> ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टूडेंट सर्किल, अपने फ्रेंड सर्किल में तो शेयर भी करें, क्योंकि एक ये मुहिम है आपके लिए और आप ही के लिए स्टार्ट की गई है। और आज का ये लेक्चर देखने के लिए बहुत बहुत, अ, धन्यवाद आपको। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस लेक्चर। Thank you.